विधान परिश्यक की नाकपुर सनातिक सीट के लिए मंगलवार को हुए चुनाओं में मद्दाताओं ने उत्साह के साथ अपने मताधिकार का प्रयोग किया 2014 में हुए पिछले चुनाओं में करीब 34.70% मद्दान दर्ज हुआ था इस बार 60% के उपर मद्दान होने की उमीद जताई चारे है हाला कि प्रशासन ने 55% मद्दान होने का प्रात्मिक दावा किया है लेकिन राज 10.50 बचे तक अंतिम आकड़ेवारी जारी नहीं हो सकी थी मद्दाताओं के इस उत्साहनी चुनाओं में अपना भाग या आजमा रहे कुल 19.00 उमेदवारों की धड़कने बढ़ाती है हाला कि इस चुनाओं में मुक्य मुकाबला भाजपा के संदीब जोशी एवं कॉंग्रेस के अभीजीत वंजारी के बीच बताया चारा है दोनों ही दल मद्दान का प्रतिशत बढ़ाने की अपने पक्ष में बता रहे है लेकिन दबी जुबान में वे इस बात को स्वीकार कर रहे है कि बड़े हुए मद्दान ने सारे समीकरोनों को ध्वस कर दिया है उधर राजनतिक हलकों में अलग-अलग दावे किये जा रहे है कोई दावा कर रहा है कि महाविकास अगारी में शामिल तीनों दलों के उमेदवार वंजारी को इस से लाब मिलेगा उधर भाजपा के निता कह रहे है कि उनकी पार्टी पर मद्दान प्रतिशन बढ़ने से कोई असर नहीं होगा वो लेकनिये हैं कि यह निर्वाचिंग शेत्रों भारतिय चंता पार्टी का आभीत किला है और इस चिनाव में भी उन्हें जीत मिलेगी इस बीच कुछ निर्दलिय उमेद्वार ने भी मद्दान के दिन अपना दमखम दिखा कर सभी को चोका दिया है